आज मैं एक सलून में गया था, तो उस सलून में जो मतलब ये शेविंग कर रहे थे, उन्होंने बोला कि मेरे एक फ्रेंड को ना पथरी हो गई है, तो उसमें beer पीना अच्छा होता है क्या? beer पीने से तो किडनी जो स्टोन है वो निकल जाता है। तो आपको भी ऐसी एडवाइस सुनने मिली होगी या आपने भी किसी न किसी को ये एडवाइस ज़रूर दी होगी कि अच्छा पथरी हुई है तो beer पियो, beer से वो पथरी निकल जाएगी। आज जानेंगे क्या सच में अगर आपको kidney stone पथरी हो जाए तो उसमें beer पीने से फ़ायदा होता है क्या, और अगर होता भी है और नहीं होता तो उसके बदले क्या आयुर्वेद में अल्टरनेटिव या मेडिसिन बोली है, पूरी जानकारी इस वीडियो में। नमस्कार, आज हम बात करेंगे पथरी और beer के बारे में। जी हाँ, आप में से ऐसे लोग जो पथरी से परेशान हैं, मतलब आपको आपने देखा होगा कि आपको यूरिन में जलन हो रहा था, दर्द हो रहा था, या पेट के पीछे की तरफ से थोड़ा सा एक दर्द शुरू होकर आगे की तरफ आता था, उस दर्द से आप परेशान थे, आप डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने बोला एक सोनोग्राफी करा लो, और सोनोग्राफी कराने के बाद आपको पता चला कि आपको पथरी हुई है या kidney stone हुआ है। तो ये चीज़ होने पर आपको एक एडवाइस जरूर सुनने मिलेगी कि अच्छा पथरी हुई है क्या, ओके तो beer पीना चालू कर दे। आज मैं एक सलून में गया था, तो उस सलून में जो मतलब ये शेविंग कर रहे थे, उन्होंने बोला कि मेरे एक फ्रेंड को ना पथरी हो गई है, तो उसमें beer पीना अच्छा होता है क्या? beer पीने से तो किडनी जो स्टोन है वो निकल जाता है। तो आपको भी ऐसी एडवाइस सुनने मिली होगी या आपने भी किसी न किसी को ये एडवाइस जरूर दी होगी कि अच्छा पथरी हुई है तो beer पियो, beer से वो पथरी निकल जाएगी। आज जानेंगे क्या सच में अगर आपको kidney stone पथरी हो जाए तो उसमें beer पीने से फ़ायदा होता है क्या, और अगर होता भी है और नहीं होता तो उसके बदले क्या आयुर्वेद में अल्टरनेटिव या मेडिसिन बोली है, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में, और आज हम बात कर रहे हैं पथरी के बारे में, खास करके आप में से ऐसे लोग जिनको रीनल स्टोन, kidney stone की समस्या से परेशान हैं और सोनोग्राफी में वो स्टोन आया है और आपको ये एडवाइस दी गई है कि beer पीना चालू करो। अब आपने कभी आज तक दारू पी नहीं, या फिर आप सोच रहे हैं कि मैं पीऊँ ना पीऊँ, कहीं इसकी आदत तो नहीं लग जाएगी, तो सबसे पहले जान लेते हैं ये beer बनती कैसे है। तो ये जो beer होती है वो बार्ली से बनती है। बार्ली अर्थात जो जौ हम जिसको आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं, उसी जौ को सड़ा के या फर्मेंट करके सात अलग अलग प्रोसेस के थ्रू वो बार्ली का जो अपना beer है वो बन के रेडी होता है। अब ये जो beer बन के रेडी हुई है उसके बारे में आयुर्वेद का क्या कहना है वो जानते हैं, क्योंकि पहले के ज़माने में भी मद्य, मद्य अर्थात जो alcohol होता है वो बनता था। तो हर अलग-अलग प्रकार के मद्य या alcohol की अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ बोली गई है। तो जो बार्ली या फिर जौ को सड़ाकर जो alcohol बनती है, या जिसको आम बोल की आम बोलचाल की भाषा में हम beer बोलते हैं, उस beer की क्या प्रॉपर्टी आयुर्वेद में बोली गई है वो जानते हैं। विष्टम्भिनी यवसुरा गुर्वी रुक्षात्री दोषला, गुर्वी रुक्षात्री दोषला ऐसे करके शब्द आया है कि पहली बात तो ये विष्टम्भी है, मतलब कॉन्स्टिपेशन करने का काम करती है, रुक्ष है, ड्राई है नेचर में, बहुत भारी है नेचर में, और तीन के तीनों दोषों को बिगाड़ने का काम करती है, जो भी जौ को सड़ा के दारू बनती है। तो आयुर्वेद के अनुसार तो इसका कहीं भी कुछ फायदा kidney stone में नहीं मिलेगा। अब जानते हैं मॉडर्न साइंस क्या कहता है। तो मॉडर्न साइंस का ये कहना है कि जो भी beer होती है अगर आप उसे लंबे समय तक पीते हैं, मतलब आप पी रहे हैं इसलिए कि ठीक है kidney stone निकल जाएगा, इसका एक फ़ायदा तो है कि इससे यूरिन की मात्रा, पेशाब की मात्रा बढ़ जाएगी, बट वो मात्रा बढ़ने के कुछ नुकसान भी है। जैसे कि पहला नुकसान आपको ये होगा कि जो beer है वो बॉडी में डिहाइड्रेशन पैदा करती है। आप बोलोगे डिहाइड्रेशन, इतना ज़्यादा लिक्विड पी रहे हैं, यूरिन भी बढ़ रहा है, डिहाइड्रेशन कैसे होगा? जी हाँ, अगर आप लंबे समय तक beer का यूज़ करते हैं तो वो बॉडी में डिहाइड्रेशन करने का काम करती है। सेकेंड प्रॉब्लम है ये लीवर को भी इम्पैक्ट करती है। तो आप किडनी के स्टोन को ठीक करना चाहते हैं बट आपके लीवर पे तकलीफ करेगी। आप में से ऐसे लोग जिनका ऑलरेडी वजन बढ़ा हुआ है, फैटी लीवर की तकलीफ है या लीवर के जो पैरामीटर से बिगड़े हुए हैं, ऐसे में अगर आपको पथरी हुई है और आप beer पी रहे हैं कि ठीक है ये beer पीने से स्टोन निकल जाएगा, तो आप उल्टा कर रहे हैं, आपका स्टोन निकले ना निकले आपका लीवर ज़रूर डैमेज हो जाएगा। एक और प्रॉब्लम है beer के साथ कि ये यूरिक एसिड बढ़ा देती है। अब यूरिक एसिड बढ़ जाएगा तो आप देखेंगे कि जो स्टोन बनता है उसके बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स होते हैं। यूरिक एसिड क्रिस्टल और ऑक्सीलेट जो होते हैं वो सब भी kidney stone बनने का एक कारण होता है। तो आपकी बॉडी में यूरिक एसिड बढ़ेगा, बॉडी में pain बढ़ने लग जाएगा और स्टोन निकले ना निकले वो स्टोन को बढ़ाने का भी काम कर सकता है। तो beer पीने से kidney stone निकलता है ऐसे कोई भी साइंस में प्रूफ नहीं है, बल्कि ये आपकी तकलीफ ज़्यादा बढ़ा देता है। उल्टा आपको अगर दर्द ज़्यादा हो रहा है और ऐसे में आप beer पियेंगे तो हो सकता है ऑब्स्ट्रक्शन होने के कारण आपके किडनी पे और कई गुना ज़्यादा लोड आए। Beer कहाँ तक मदद कर सकती है? तो जो थ्री टू फाइव एम एम वाले जो छोटे स्टोन होता है उसमें कोई भी यूरिन बढ़ाने वाली दवा लेंगे तो उससे आराम मिलता है, बट केवल kidney stone ठीक करने के लिए आप अगर आप beer पी रहे हैं तो वो आपके सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। आयुर्वेद भी बोलता है अच्छा नहीं है, मॉडर्न साइंस भी बोलता है अच्छा है नहीं। तो ठीक है, पता चल गया कि ठीक है पथरी हो गई है, beer नहीं पीना चाहिए, तो करे क्या? यही जो बार्ली है या जौ है, इससे एक कमाल की दवा आयुर्वेद में बनती है जिसे कि यव क्षार बोलते हैं। जी हाँ, यव क्षार। अब यव क्षार की अगर आप आयुर्वेदिक प्रॉपर्टीज देखेंगे तो उसके बारे में ऐसे कहा गया है, आमशूल अश्मरी कृच विष दोष हर सरह, ऐसे करके कहा है कि जो आमशूल मतलब जो भी आपकी बॉडी में आम है या फिर जो भी आपकी बॉडी में kidney stone अश्मरी जो आपको हुई है, अब संस्कृत में आई जो स्टोन होता है उसे अश्मरी कहा जाता है। तो किडनी में हुई तो मूत्राश्मरी, गॉल ब्लैडर में हुई तो पित्ताश्मरी। तो ये जो यवक्षार है वो अश्मरी को ख़त्म करने का काम करता है और सर पेट साफ करने का काम करता है। जबकि बार्ली का जो मतलब जौ से जो beer बन रही थी, beer क्या करती है, कॉन्स्टिपेशन करती है। जबकि ये क्या है, जो यवक्षार है पेट साफ करता है, pain कम करने का काम करता है और जो स्टोन हुआ है उसको भेदन फोड़ फोड़ के निकालने का काम करता है। तो इसी बार्ली से बनने वाला ये प्रोडक्ट कई गुना ज़्यादा फायदेमंद रहेगा बजाय कि केवल beer पीने के। कैसे यूज़ कर सकते हैं? तो आपके घर पे कोई भी सुई होगी या फिर पिन होगी, उसकी जो नोक होती है, यव क्षार समझो आपने पाँच ग्राम ले लिया, तो उसकी नोक को केवल उसमें डुबा के दो बार उस पाउडर में जितना दवा आएगा बस उतनी ही कम मात्रा में लेना चाहिए। थोड़ी और बड़ी मात्रा में ले सकते हैं, पर यव क्षार क्योंकि क्षार है, गर्म है, जिन लोगों को पित्त है, छाले हैं, गर्मी है, हीट निकलती है, ब्लड रिलेटेड बीमारी होती है, ऐसे लोगों को तकलीफ हो सकती है। तो बेटर होगा आप किसी डॉक्टर से, आयुर्वेदिक डॉक्टर के अंडर में लें, या खुद से ले रहे हैं तो जो मात्रा बोली है उतनी मात्रा में ले सकते हैं। दो से तीन महीने kidney stone निकालने में मदद करेगा। एक और दवा है जो कि आराम से मिलती है, आप सबको यूज़ कर सकते हो, kidney stone है, उसका नाम है कुलत। कुलत जिसको कि हॉर्स ग्राम भी कहा जाता है, कोई भी जो किराने की दुकान है वहाँ पे आपको मिल जाएगी। अब इस हॉर्स ग्राम या फिर कुलत्थ का अगर आप श्लोक देखेंगे तो उसके बारे में ऐसे कहा गया है, हंती हिक्का अश्मरी, ऐसे करके शब्द आया है। अर्थात ये जो कुलत्थ की दाल होती है गर्म होती है, वात और कफ को कम करती है, भेदन फोड़ने का काम करती है, और ख़ास करके जो अश्मरी हुई है, जो स्टोन हुआ है आपके शरीर में, उसको ये फोड़ फोड़ के निकालने का काम करता है। तो beer जैसे अल्कोहलिक चीज़ें लेने से अच्छा आप ये क्यों नहीं यूज़ करते, एकदम आराम से आपको कहीं भी मिल जाएगा, बीस पचास रुपये का मिल जाएगा। तो क्या करो, कुल्थी की दाल ले आओ बीस ग्राम, एक लीटर पानी में रात में भिगा दो, सुबह उबाल कर हाफ कर लो, और जब भी, भी प्यास लगे इसको सिप सिप करके ये पानी पियो। अच्छे से ये भेदन करके फोड़ने में आपकी मदद करेगा, ये यूज़ कर सकते हैं। और भी कई दवाइयाँ हैं, अगर आपको यूरिन की मात्रा ही बढ़ाना चाहते हो तो एक बहुत ही कमाल की दवा है गोक्षुर। गोक्षुर जिसको गोखरू भी बोलते हैं, बड़ा गोखरू, छोटा गोखरू, जो आपको मिल जाए। ये गोक्षुर जो है वो वात पित्त कफ तीनों पे काम करता है, मूत्रल है, अर्थात यूरिन को अच्छे से निकालने का काम करता है, और आप वृक्ष भी है, आपके शुक्र धातु को बढ़ाता है, रसायन है, नरिशमेंट करता है। इतने सारे फायदे हैं। और भी ऐसे आयुर्वेद में बहुत सारी दवाइयाँ हैं, गोक्षुरादि गुग्गल है, चंद्रप्रभा वटी है, और कई सारी मेडिसिन है, जैसे वरुणादि क्वाथ है, वरुणादि घृत है। बहुत सारे आयुर्वेद में अलग अलग कैसे है कि जो स्टोन है वो अलग अलग कैटेगरी में बोला है, वात वाला स्टोन, पित्त वाला स्टोन, कफ वाला स्टोन। तो हम आयुर्वेद में वो कंडीशन देख के ज़्यादा ट्रीटमेंट प्रीफर करना पसंद करते हैं। तो अगर आपको स्टोन है, वीडियो का सार भाग ये है कि अगर आपको पथरी हुई है तो beer वाली एडवाइस मत सुनिए, खास करके वो ऐसे लोग बोलेंगे जो मेडिकल फील्ड के नहीं है। नॉर्मली एक बोलते हैं ना बातचीत में बस बोल दिया, चिपका दिया कुछ भी। तो beer आपके kidney stone की तकलीफ को बढ़ा सकती है, आपके लीवर को डैमेज कर सकती है, यूरिक एसिड बढ़ा सकती है और, और डिहाइड्रेशन पैदा कर सकती है, जो कि स्टोन के लिए अच्छा है नहीं। तो क्या करें, उसके बदले या तो जौ से जो बनने वाला यव क्षार है वो यूज़ करो। एक दाल मिलती है कुल्थी की दाल, वो आराम से आप डेली दो तीन महीने पी सकते हो, वो यूज़ कर सकते हो। या फिर यूरिन की ही फ्लो अगर आपको स्टोन के कारण यूरिन बहुत कम मात्रा में आता है, बहुत जलन की मात्रा में आता है, तो गोक्षुर पी सकते हो। आठ एम एम के अंदर तक, आठ से नौ एम एम के अंदर तक है तो ये सारी चीज़ें ठीक है, और एक कोई प्रोफेशनल डॉक्टर की एडवाइस लेके करेंगे तो और अच्छा। बट उसके ऊपर हो गया है तो ये उपाय करने से अच्छा। फिर आप देखिए कि बहुत बार वो सर्जिकल केस हो जाता है या ऐसी जगह पे आके अटक जाता है कि जिसमें फिर इमरजेंसी में सर्जरी करनी पड़ती। तो आप कंडीशन के हिसाब से फैसला लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये तो था क्या पथरी होने पे beer पियो beer ऐसे करके एडवाइस दी जाती है उसके बारे में। और ऐसे किस तरह के आपके डाउट्स हैं जो आप दिन ब दिन सुनते रहते हैं, बट आपको डाउट आता है कि आयुर्वेद में सच में इसके बारे में ऐसे बोला गया है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपके जो कमेंट्स रहेंगे उसके आधार पे ही ऐसे जो आपके कॉन्सेप्ट है क्लियर करने वाले वीडियोस हम बनाते रहेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।